गाइज this is Jio वाला set top box Jio Jio air fibre के साथ एंड Jio fibre के साथ आप लोगों को मिलता है। एंड काफ़ी सारे लोग ये जानना चाहते थे कि जियो का जो set top box है वो LAN केबल से चलाना चाहिए कि वाईफाई से चलाना चाहिए, बिकॉज ये 4K set top box है and 4K set top box है तो 4K कंटेंट बहुत सारे लोग एंजॉय करेंगे एंड वो लोग नहीं चाहते होंगे कि 4K कंटेंट एंजॉय करते वक्त उनका जो है बफरिंग हो, बिकॉज अगर थोड़ा सा दूर आपका राउटर रहेगा ना तो यहाँ पे कभी-कभी वो बफरिंग करने लगता है। तो LAN से अच्छा चलेगा कि वाईफाई से चलेगा, चलिए आपको लाइव यहाँ पे टेस्ट करके बताता हूँ एंड उसके बाद आप जो है वो LAN से कनेक्ट कर लो या फिर वाईफाई से कनेक्ट कर लो अपने हिसाब से, ठीक है। उससे पहले अगर आप अपने घर पे या फिर ऑफिस पे जियो का airfiber कनेक्शन लगवाना चाहते हैं तो सिंपल से आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में एक लिंक मिलेगा, उस लिंक पे आप लोगों को क्लिक करना है एंड वहां पे आपको अपना सारा डिटेल्स वगैरह डालना है एंड एड्रेस वगैरह डाल के आपको जो है जियो के airfiber को बुक करना है। बुक करते ही बहुत ही जल्दी आपका कनेक्शन यहाँ पे लग जाएगा, बिकॉज हमारा यहाँ पे कॉन्टैक्ट है डायरेक्ट जियो की टीम से, इसी कारण से हमारे लिंक से अगर बुक करते हो तो यहाँ पे आपका काम थोड़ा सा जल्दी होगा। देखो फिलहाल जो है मेरा जियो set top box यहाँ पे दिखाता हूँ वाईफाई से कनेक्टेड है, एयरटेल से है, मैं इसको जियो से कर लेता हूँ। यहाँ पे चला गया मैं वाईफाई के लिस्ट में एंड यहाँ पे बहुत सारे यहाँ पे इतने सारे वाईफाई वो आ गया। ये जो है Jio airfiber, इससे कर लेता हूँ मैं कनेक्ट एंड देख सकते हो कनेक्टिंग हो रहा है यहाँ पे। अब हो चुका है कनेक्ट फाइनली, दिखाता हूँ आप लोग को, देख सकते हो wifi connected to Devashish five gigahertz but no internet. आ जाएगा अभी थोड़ी देर में, आ जा आ जा आ जा आ जा आ जा, देखो आ गया, ठीक है। अभी मैं आपको चला के दिखाता हूँ। इसमें एक सेटिंग में जाना है, सेटिंग में आपको एक यहाँ पे ऑप्शन दिया जाता है। सेटिंग के अंदर कहाँ गया है, नेटवर्क के अंदर, हाँ net velocity speed test check करने के लिए, ठीक है। तो एक बार स्पीड टेस्ट चेक कर लेते हैं पहले तो कि कितना स्पीड देखने को मिल रहा है वाईफाई से। एंड देख सकते हो रिलायंस ब्रॉडबैंड वगैरह आ चुका है यहाँ पे। करते हैं गो, लेटेंसी वगैरह सब कुछ आपको देखने को मिल जाएगा यहाँ पे, डाउनलोड स्पीड, अपलोड स्पीड वगैरह वगैरह। इसके लिए कोई अलग एप्लीकेशन वगैरह डाउनलोड करने की ज़रूरत भी नहीं पड़ती है, सब कुछ इसमें दिया गया है ऑलरेडी, ठीक है। तो देखो यहाँ पे स्पीड टेस्ट हो रहा है, थर्टी एम बी का मेरा कनेक्शन है, फाइव नाइन्टी नाइन रुपीज़ वाला प्लान चल रहा है मेरा। तो यहाँ पर देख सकते हो स्पीड तो ठीक ठाक काफ़ी अच्छी आ रही है, बट उसका एक रीज़न भी है, ठीक है। स्पीड क्यों अच्छी आ रही है, बिकॉज मेरा वाईफाई यहीं पे है, देख सकते हो Jio airfiber यहीं पे रखा हुआ है एंड इसी कारण से स्पीड अच्छी आ रही है, ठीक है। आ, पूरी स्पीड यहाँ पे देखने को मिल रही है, थर्टी थ्री डाउनलोड स्पीड आया है and upload speed thirty two M B P S आया है, ठीक है। तो ये तो रहा भाई जो हमने टेस्ट किया अपने वाईफाई से। वाईफाई से तो टेस्ट कर लिया, ये वीडियो भी चल जाएगा फोर के, कोई दिक्कत नहीं है, बिकॉज ऑलरेडी मैंने आपको फोर के वीडियो प्ले करके दिखाया है एंड ये भी दिखाया था कि अगर एक घंटा आप फोर के वीडियो प्ले करते हो तो कितना डाटा कंज्यूम कंज्यूम होता है, दिन भर प्ले करोगे तो भाई कितना डेटा कंज्यूम होगा, वो भी मैंने आपको दिखा दिया था, ठीक है। फिर भी एक बार आपको फोर के वीडियो प्ले करके दिखाता हूँ कि चलता है इस ये फिर या फिर लैग करता है या फिर मतलब डेटा सफिशेंट है कि नहीं थर्टी एम बी पी एस, ये आपको दिखाता हूँ, ठीक है।
देख सकते हो फोर के वीडियो चालू हो गया है। एक बार आपको इसकी क्वालिटी भी मैं आपको यहाँ पे दिखाता हूँ कि क्वालिटी कौन सी चल रही है। आई थिंक ये फोर के पे नहीं चल रहा है, नहीं चल रहा है गाइस, देख सकते हो एच डी पे चल रहा था, अभी मैंने इसको कर दिया है फोर के में। एंड फोर के देख सकते हो यार स्टार्ट हो गया है, मतलब कोई बफरिंग वगैरह कुछ नहीं हुआ, सीधा स्टार्ट हो गया फोर के वीडियो। ये है कमाल Jio air fiber का, ठीक है। इसलिए मैं बोलता हूँ Jio air fiber अगर लगवाना है तो वीडियो को डिस्क्रिप्शन में लिंक मिल जाएगा, वहाँ से जाके आप लगवा सकते हो। एंड ये रहा, ठीक है। तो अभी मैं आपको लैन से चला कर दिखाता हूँ कि लैन से क्या मतलब डिफरेंस क्या देखने को मिलता है, मतलब लैन केबल से। देख लो आपके लिए मैंने इसको लैन से कनेक्ट कर दिया है, इधर लैन लग गया एंड ये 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 इसके पीछे यहाँ पे सेट हो गया, ठीक है। एंड आपको यहाँ जियो के set top box पे भी दिखाता हूँ जो यहाँ पे आ रहा है सिंबल ऊपर, एंड ये लास्ट में देख सकते हो कनेक्टेड टू इथरनेट, ठीक है। अभी आपको मैं दिखा देता हूँ कहाँ गया, सेटिंग्स पे ना, सेटिंग्स पे वो जो है आपको नेट वेलोसिटी वाला ऐप नेटवर्क के अंदर, हाँ ये ये रहा। आपको यहाँ पे मैं आपको दिखा देता हूँ कि जो हमने वाईफाई से किया था उस पर तो फुल स्पीड आ रही थी, एंड यहाँ पे जो हम लोग लैन से कर रहे हैं उस पर क्या डिफरेंस आ रहा है, मतलब ज़्यादा क्या ही डिफरेंस होगा, बट यहाँ पे आप देख लो कुछ तो कुछ डिफरेंस ज़रूर से आएगा, ठीक है। इसको स्टार्ट होने के लिए देते हैं हम लोग पहले तो। हाँ ये देख लो आप, यहाँ पे स्पीड जो है आप देखिएगी thirty M B P S, thirty one, मतलब यार वाईफाई से कम ही आ रहा है, ठीक है। देख सकते हो थर्टी वन, उस पर कुछ थर्टी थ्री के आसपास था ना, तो मतलब इसमें स्टेबल स्पीड आती है। वाईफाई में क्या होता है कि थोड़ा सा ऊपर नीचे कभी कभी हो सकता है, ठीक है। इसमें आपको स्टेबल स्पीड देखने को मिलती है। हाँ बट आप अभी अभी अगर देखोगे तो आपको वाईफाई से कम स्पीड यहाँ पे देखने को मिला है। ये चीज़ मेरे लिए भी थोड़ा सा शॉकिंग था। एंड अगर हम लोग यहाँ पे प्ले करते हैं यूट्यूब की वीडियो फोर के वाले, ठीक है, because four K play करते हैं तो सारा कुछ टेस्ट हो जाता है कि उससे अगर थोड़ा सा कम क्वालिटी वाला चलाएंगे तो चलेगा कि नहीं, वो तो पता चल जाता है, ठीक है। तो इसलिए डायरेक्ट फोर के वीडियो चलाना चाहिए। एंड uh, मैं इसका देख लेता हूँ कि कौन सी क्वालिटी पे ये चल रहा है। I think thirty, ये तो टू के पे चल रहा था, अभी करते हैं इसको फोर के में। एंड देख सकते हो ये भी स्टार्ट हो गया है। No worry guys, thirty M B P S में आराम से फोर के चलेगा। लैन से चलाओ या फिर चलाओ आप यहाँ पे वाईफाई से। बट एक चीज़ मैं आपको और बताना चाहूँगा, ठीक है। तो देखो गाइज, अगर आप सोच रहे हो कि लैन से चलाना है या फिर वाईफाई से चलाना है, because wifi से ज़्यादा स्पीड मिल रहा था एंड लैन से थोड़ा सा कम ही स्पीड मिल रहा था, तो देखो यहाँ पे दूरी भी डिपेंड करता है। मेरा तो यहाँ पे पास में ही है, मैं लैन से चलाऊँ चाहे वाईफाई से चलाऊँ मेरा बढ़िया चलेगा। बट अगर आपका वाईफाई थोड़ा सा दूर रखा हुआ है, टीवी कहीं और रखा हुआ है, तो यहाँ पे अच्छा यही रहेगा कि आप अगर लैन केबल से कनेक्ट करो तो ज़्यादा बढ़िया चलेगा। Because अगर दूरी रहा ना तो दूरी में क्या होगा कि आपका वाईफाई का सिग्नल थोड़ा कम होगा, तो स्पीड थोड़ा बहुत आपको कम देखने को मिल सकता है अगर ज़्यादा दूर रहा तो। तो ये बात आप मतलब ये बात आप समझ लो, ठीक है।
तो गाइस वीडियो पसंद आया तो वीडियो को कर दो लाइक एंड उसी के साथ अगर आपको Jio airfiber का कनेक्शन चाहिए तो वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आपको एक लिंक मिलेगा, उस पर जाके आप बुकिंग कर सकते हो। आपका काम काफ़ी जल्दी प्रोसेस हो जाएगा because ये प्रायोरिटी लिंक है एंड जो जितने भी सारे लोग इस लिंक से ज्वाइन करेंगे उनका काम प्रायोरिटी पर रखा जाएगा, मतलब काफ़ी जल्दी हो जाएगा, ठीक है। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।